मजबूती कंपनी बोलती है हमने ABS बोड़ी लगाई है इस होण के उपर तूटेंगे नहीं ठीक है होण देखिए हम उपर से घिराएंगे मैं दिखाता हूँ आपको तो देखिए मेरी गुडिया उपर लेके होण को बैटी है और मैं इसको चेक करूँगा और गिराने के बाद यहाँ पर टेस्ट करूँगा बाइक पर लगाके वो बन तो नहीं हो गए खराब तो नहीं हो गए यह फिर तो नहीं गए तो होण मैंने इसके अंदर से निकाल दि हैं देख सकते हैं कम से 12-13 फूट की हाइट से नीचे गिरे हैं अब देखते हैं टूटे नहीं एबियस जो इसकी बॉड़ी हो कितनी मजबूत है तो यहाँ पर चेक करते हैं तो गाइज यह होण तो इसका बिल्कुल सेफ है देख सकते हैं अब बारी है इसकी साउंड की च सब्सक्राइब नहीं हो गए तो नहीं हो गए तो इतनी उचाई सी किरने से ठीक है तो यहाँ पर चेक करेंगे लगाके अब तो होना बजाता हूं तो गाइज यह इसकी साउंड तो बिल्कुल ठीक है कुछ नहीं बिगड़ा अब दोसरा पीश चकता हूं नीचे से तो यह चै ven자가 लगा उन्दददे रखता हूं और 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 चीक करता हूं होन जी तो जोता की बिल्कुल बज रही है आप देख सकते हैं मैंने को कीतनी हाइट से गिराया है आप देख सकते हैं कितने मजबूत होन काम लाए जनन इसको और फिर से मैं इसको उयसे देटका करता हूं देख सकते हैं कुछ नहीं बिगड़ता बहुत मजबूत कंपनी ने इसको बनाया है तो आप चाहें तो इसको लगवा सकते हैं अपको यह भी डर नहीं कि बच्चे वगए इसको कुछ मार देंगे तोड़ देंगे अच्छे हैं होन बदने भी बंद नहीं हुए गि हैं जिनकी कोई भी लिमिट नहीं और दोस्तों चाइनिज होन तो बहुत ही सारे मार्केट के अंदर मिल जाते हैं और दोस्तों जब आप किसी मेकानिक शौप पर जाएंगे तो आप देखेंगे ओना मिंड़ा के हो आपको लगबग जो है वहां पर देखने को जरूर मिलें या आप यह भी कह सकते हो मैजोर्टी ओफ होर्ण इसी कंपनी के मार्केट में अवेलेबल हैं इसलिए मैंने कस्टमर पर यह उना मिंडा का होर्ण लगाने का डिशाइड किया है चलिए अब इस होर्ण की अन्बॉक्शिंग करते हैं दोस्तों आप देख सकते हो बॉक्स प यह सेफटी के लिए जो है सबसे बैस्ट जो एक्यूइपमेंट है वो यूज करना आइडल होता है क्योंकि दोस्तों यह ओई एम को ही अपने पर प्रोड़क्ट जो हैं सब्लाई करते हैं औरिजनल स्पेर पार्ट की मैनुफेक्ट्रिंग मॉस्ट ओफ दा टाइम्स ओना म पिंडा के ही होते हैं चलिए अब इसे इंस्टॉल करते हैं तो गाई सप्लेंटर प्लस में इस होन को लगाना बड़ा असान है यह लैग गार्ड के दो दो बोल्ट लगे हैं इनको खोलिए और यहां पर होन को इस तरह से लगा दिया है बस यहां पर ध्यान रखने वाली ब ओ खहारा इस इस बोक्स छो है वाय निटी है इसमें फिम्ल गरालते हैं हैं आपको दो सकते हैं और जो वायञ उसमें थोड़ा जोइंट भी mines आपको इसतरह से कखने है दो थिंबल एक साइड में लगाए होन के और वही थिंबल वही कनेक्शन आपको दूसरे होन में लगा देने हैं दूसरी साइड में इस तरह से एक वायर उपर से जाएगी वह उपर लगेगी और निच्छे से जाएगी वह निच्छे लगेगी और दो तार इस तरह से कवोडी इर्थिंग करना है ये वाली तार ठीक इसको हम ऊपर की तरफ आगे जो बोल्ट लगा एउस है उस में एर्थिंग करदें नियूंट से इसको अर्थिंग कर डिया अब दोनों हौण में इー चला आड़ा देना है होरन की तार आफ किसी भी साइड में लगा सकते हैं और जो गतार बची एक दो हमने कर दिया अब ये दूसरी तार बची इसको हमने रिले की यह जो पीं बची है इसके साथ लगा लगा दिया ठीक है अब एक पीन बची है रि ले की यहां से पोजटीव जाएगा होड़ निदर तो दूसरी साइड में एक पीन बची है दोस्तों उस पर हमें जो है एक अलग से तार लगाने पड़ेगी जीज़ो दोस्तों उसको जो है अब हमें अलग से जो है एक तार का टुकड़ा लगाना पड़ेगा देखी दोस्तों हमने इस पर लगा दिया है और जो वायर हमने यहां अलग से लगाई है वह बैटरी का जो पॉजिटिव टर्मिनल है उससे हमने डाइरेक्ट जो है रिले के साथ दोस्तों यह और तो हमने बाइक में लगा लिए चलिए अब मैंके कुछ जो की पॉइंट है वो आपके साथ सेर करता हूँ दोस्तों यह जो होन है वो जो इस sound produce करते हैं वो loud तो है ठीक है loud तो है दोस्तों लेकिन जो दूसरे व्यक्ति हैं जो sound को सुनते हैं उनको यह sound annoying नहीं लगती यह जो है इस horn का एक बहुत ही important feature है इसके sound के बारे में दोस्तों company ने safety ensure के साथ साथ जो है noise control करके दिखाया है इस horn का जो एक बहुत अच्छा advantage है दोस्तों इस horn की sound frequency बहुत low है जैसे कि आप crowd में stand out करने के लिए इसका इस्तमाल कर सकते हैं वहां पर public को इससे ज्यादा परिशानी भी नहीं होगी इस horn का दूसरा benefit यह है दोस्तों यह जो है splash proof है splash proof मतवल के कहने का यह है जब बारिस होगी तो इसमें जो छींटे है वो छींटे बारिस की बोंदे है छींटे इसको खराब नहीं कर पाएंगी लेकिन आपको इस तरह से इसको लगाना है और मैं आपको एक एड़वाइज देना चाहूंगा यह waterproof नहीं है दोस्तों जब भी आप अपनी बाइक को वास कराते हैं तो वासिंग कराते समय इसका जो यह माउथ है ठीक है इस माउथ के अंदर जो है आपको जो है या तो कोई काघज का टूड़ा दाल देना है या कोई डाल देना है वास कराते समय क्योंकि मैं के मैं मेक हूं उसी साफ को एक अडवाइज दे रहा हूं तो यहां पर आपको पर और हो सकी तो होन और को इस तरह से लगाए जो इसका यह फेस है वो निच्छे की तरफ रहे रोड की तो वैसे कंपरी बारा महिने की वारंटी बोलती है लेकिन मैं कह oike कि आप लोग जो हाई जिस दुखान दार से खरीते उससे एक बार एंसियों कर लें कि क्या इसकी warranty 12 महिने की है, 6 महिने की है, 3 महिने की है, वो आपको दुकानदार ही बताएगा, सही तरीके से, जहां से आप इसको परचेज करेंगे, क्योंकि अलग-अलग area में, अलग-अलग warranty, जो है, मेकानिक भाई जो है, या फिर जो spare part वाले हैं, वो आपको देते हैं दोस्तो वैसे तो उना मिंडा बहुत ही अच्छी कंपनी है अच्छे होन बनाती है क्योंकि मार्केटे में जानतर जो मेकानिक भाई है वो यही होन लगवा रहे हैं तो यहीं आप इसको ख्रीद रहे हैं इसके साथ देजे अनुमती जाहिन वद्द मातरम हर हर महादेव